Hello friends, welcome back to my channel. Subscribe कर ले पहले मेरे चैनल को। आज मैं कुछ नया सा सॉक्स लेकर आई हूँ। पता है, ऐसा सॉक्स ऑनलाइन मैंने ऑर्डर किया है मीशो से, जो आज तक मैंने कभी नहीं देखी थी और ना कभी पहनी थी। हो सकता है आप लोग कहो कि ओहो कितना ज़्यादा बोलती है, आज तक इसने ऐसा सॉक्स ही नहीं देखा है। तो सच बता रही हूँ, ऐसे सॉक्स मैंने कभी नहीं देखे थे। इतना भारी पैक होकर के आया था। मैं सोच रही थी मैंने तो सॉक्स ऑर्डर किए हैं, इतने हल्के होने चाहिए, इतने ज़्यादा भारी कैसे हैं। फिर जब मैं उसको ओपन करी तो देखिए इस तरह से प्लास्टिक में है, ऊपर से दो उसमें सेलो टेप लगे हुए थे, स्टेपलर लगे हुए थे। अब उसको मैं फाड़ रही हूँ। फाड़ने के बाद मैं देख रही थी कि आखिर ये सॉक्स कार्डबोर्ड के अंदर, मतलब उसमें ना कार्डबोर्ड में उसको सॉक्स को पहना दिया गया है। उसके बाद इस तरह से डिज़ाइन करके मतलब दिया गया है ताकि अच्छे से वो सॉक्स जाए और मतलब समझ में आए कि ये सॉक्स है कैसा। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको कलर्स दिखाती हूँ। ब्लैक है, पर्पल है जो कि मुझे मिला है। इसमें आपको पांच कलर्स मिल जाते हैं, तो दो कलर्स मैं आपको दिखा दी। अभी मैं सबको आपको नज़दीक से बैक कैमरे से भी दिखाऊंगी कि ये कैसा दिख रहा है। अभी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा रही हूँ। ये पिंक कलर का है और इसमें दो दो सॉक्स मतलब लगे हुए हैं। ऐसे लग रहा है कि एक ही सॉक्स है, लेकिन अंदर से मतलब दोनों है। ये इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था, मुझे लग रहा कि वाह, इसे तो पंखा ही कर लिया जाए। बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। अब एक और कलर था, ये इसको क्या बोलेंगे, लाइट येलो कलर, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और सभी में डिज़ाइन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। यानी जो हमारा पैर होगा, फुट होगा, वहाँ पे डिज़ाइन भी दिया हुआ है। एक लास्ट ये ग्रे कलर है। वैसे मैं सोची थी ना कि ये एंकल लेंथ तक आएगा, इसलिए मैं इसको ऑर्डर करी थी, लेकिन ये आ गया कोई और। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये इस तरह से सॉक्स है। ये मुझे इतने सारे कलर्स में मिले हैं। आप प्राइस आप देख लिए कि ये कितना प्राइस में मिला है। देखिए जो प्राइस है वो कम और ज़्यादा हो सकता है, तो अगर आपको लेना हो तो ले सकते हैं। इसका लिंक या फिर कोड जो भी होगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, और अगर मैं देना भूल गई तो आप मुझे कमेंट करके मांग सकते हैं। तो यहाँ पे ये कलर्स हैं जो कि आपको दिख रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको कलर्स दिखाऊंगी और उसके बाद उस कलर को पहन करके भी दिखाऊंगी। उसके बाद फिर नेक्स्ट कलर दिखाऊंगी बैक कैमरे से और फिर सारा पहन करके दिखाऊंगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और भी वीडियोस को देखने के लिए, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको इस तरह से जुड़ी हुई बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके पैर बहुत सुंदर दिखे, बहुत ही सॉफ्ट सा दिखे, अगर आप अपने पैरों की देखभाल करना चाहते हैं, पैरों को सुंदर दिखाना चाहते हैं, पैरों से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को हिट ज़रूर कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक ज़रूर पहुंच जाएगा और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं कर सकेंगे। तो दोस्तों मेरे चैनल पे आपको फीट से जुड़ा हुआ वीडियो मिल जाएगा, नोज़ ज्वेलरी से जुड़ा हुआ वीडियो मिल जाएगा, साथ ही आपको ब्यूटी पार्लर से जुड़ा हुआ भी वीडियो मिल जाता है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए अभी मैं येलो कलर का सॉक्स पहन रही हूँ। ये सॉक्स कुछ इस तरह से था कि मैं खुद ही कंफ्यूज थी कि मैं इसको कैसे पहनूँ, और वैसे पहनने में तो आसान था, जैसे कि एक जूता होता है ना, जूते के अंदर पैर कैसे डाला जाता है, सेम वैसे ही था, बस अंतर ये था कि ये जूता ना हो करके ये सॉक्स है, ये कपड़े का है। जूता क्या होता है, टाइट होता है, तो उसी तरह से समझिए कि ये सॉक्स का जूता है, यानी जूता वाला सॉक्स है <laughs> क्या कहें। तो इस तरह से आपको डिज़ाइन कुछ मिल जाता है और इस तरह से पहन लेना है। तो आपका इससे क्या फ़ायदा होता है, अगर आपकी एड़ियाँ फटी हुई है, उंगलियों को आपको बचाना है, उंगलियाँ पैरों को बचाना है, तो ये वाला सॉक्स मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी आप लोगों के लिए। बहुत लोगों को पसंद नहीं होता है कि एंकल तक भी सॉक्स पहना जाए या फिर एंकल से ऊपर भी पहना जाए, लेकिन पैरों को भी सॉफ्ट बनाना है और सॉक्स नहीं दिखाना है, तो ऐसे में आप इस तरह से सॉक्स खरीद सकते हैं। एड़ियाँ भी आपकी सेफ़ रहेगी और पैर के नाखून भी आपके सेफ़ रहेंगे। पूरा पैर का तलवा आपका साफ़ सुथरा, गंदा नहीं होगा, कोमल बना रहेगा। तो इसके लिए आप ये वाला सॉक्स ट्राई कर सकते हैं। खोलना भी बहुत आसान लगा मुझे और इस तरह से ये ओपन भी हो जा रहा था। तो एक कलर मैं आपको दिखा दी, अब नेक्स्ट कलर की तरफ चलते हैं। इसका जो कलर है आप पिंक भी बोल सकते हो, वैसे गाजरी कलर मुझे कभी-कभी लग रहा था और कभी-कभी मुझे ये पिंक कलर भी लग रहा था। तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन है, इसके ऊपर पिंक के ऊपर रेड कलर का बॉर्डर डिज़ाइन दिया हुआ है। अब इसकी बारी आती है, अभी मैं इसको पैर में पहनकर देखती हूँ कैसा लगता है। तो सबसे पहले एक सॉक्स निकाल ली। अभी मैं जस्ट ही दुकान में शॉपिंग करने गई थी, आपको दिखाई थी कि फुटवियर शॉपिंग का हॉल वाला एक वीडियो था जो मैं दुकान में गई थी और कुछ फुटवियर वगैरह पहन पहन करके चेक किए थे और कुछ ख़रीदारी भी की थी। तो उसमें मैं उस दिन ना अपनी बेटी के लिए दो सॉक्स खरीदी थी अंगूठे वाला, और दो मैं अपने लिए ली थी। तो मेरा बेटा बार बार बोल रहा था कि मम्मी आप उसके लिए ख़रीद दिए, मेरे लिए कुछ ख़रीदते नहीं हैं। तो बस यही सोच के मैं सोची ना कि इसके लिए एंकल लेंथ वाला सॉक्स ऑर्डर कर लेती हूँ, लेकिन ये चप्पल वाला ही सोची कि चप्पल वाला ही मंगवा लेती हूँ। तो बस मैं ऑर्डर कर ली कि एंकल लेंथ तक आएगा, लेकिन आ गया ये कोई और। तो मुझे लगता है कि ये अब मैं अपने बच्चों को स्कूल के लिए तो बिल्कुल नहीं दे सकती हूँ। तो ये स्कूल के लिए बिल्कुल नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि बच्चों के स्कूल के लिए ख़रीदा जाए तो ये मैं ठीक नहीं कहूँगी। वैसे अगर आप इसको गर्मियों के लिए लेना चाहते हो तो बेटर है, रात के लिए भी बहुत अच्छा है, दिन के लिए भी बहुत अच्छा है। और इससे क्या है ना, लड़कियाँ ज़्यादातर पहन सकती हैं। क्या होगा अगर आपने स्टाइलिश जूती पहन रखी है या फिर आपने सैंडल पहन रखी है या फिर आप जूती पहन रहे हो लेकिन सॉक्स नहीं दिखना चाहिए, आपकी एंकलेट्स भी दिखनी चाहिए अच्छे से। या फिर बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है ना कि आपने सॉक्स पहन ली, एंकलेट्स पहन ली, तो क्या होता है ना, पायल जो है, एंकलेट्स जो है वो सॉक्स में ऐसे ना खिंच जाती है या फंस जाती है, जिसकी वजह से या तो पायल आपकी ख़राब हो जाएगी या तो फिर आपके सॉक्स ख़राब हो जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में आप इस तरह का सॉक्स खरीद सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है।
कलर भी काफ़ी अच्छे हैं, आपको पांच कलर मिल जाते हैं, मतलब 200 के अंदर में आपको पांच सॉक्स मिल रहे हैं तो अच्छी बात है। और ये कॉटन सॉक्स है, फैब्रिक की बात करूँ ये कॉटन सॉक्स है, काफ़ी ज़्यादा Comfortable है, गर्मी के दिन में आप पहन सकते हैं। हल्की फुल्की ठंड है, बरसात है, मतलब कोई भी मौसम हो आप इस सॉक्स को पहन सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगा मुझे, बहुत ज़्यादा, कितना ज़्यादा सुंदर भी लग रहा था पैरों में, <laughs> मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। रेड कलर का इसका डिज़ाइन दिख रहा था, जो जहाँ पे सॉक्स जिस तरफ से डाली हूँ उधर वाइट वाइट कलर का पट्टी लगा हुआ है, उसको इलास्टिक भी शायद बोल सकते हैं कि शायद इलास्टिक हो, मैंने ध्यान नहीं दिया। एड़ियों की तरफ का हिस्सा मुझे लग रहा था ना कि शायद मेरे से भी अगर किसी के लंबे पैर हैं तो उसको भी ये सॉक्स आराम से आ जाएंगे। मेरा जो पैर का साइज़ है, मैं स्लीपर पहनती हूँ सात नंबर का, अगर अच्छे ब्रांड का पहन रही हूँ तो, और सैंडल वगैरह मुझे नौ नंबर बन जाते हैं, नौ से दस बन जाते हैं। अगर लोकल में चला जाए तो मुझे ग्यारह नंबर बन जाता है, दस या ग्यारह। और अगर ब्रांडेड में अगर मैं जाती हूँ तो मुझे आठ या नौ नंबर का सैंडल वगैरह भी बन जाता है। तो ऐसे में आप अपने लिए अगर सॉक्स लेना चाहते हैं, अगर मेरे से भी लंबा हैं तो आप ये सॉक्स बाई कर सकते हैं, क्योंकि पीछे जो है एड़ियों की तरफ मेरा थोड़ा बहुत लेंथ बच जा रहा था। एड़ियों की तरफ आप ध्यान दीजिएगा, लेंथ बच जा रहा था। तो अगर आप जेंट्स हैं, अगर आप भी इस तरह से सॉक्स पहनना पसंद करते हैं तो आप भी ख़रीद सकते हैं ऐसी सॉक्स। मेरे अनुसार ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे जेंट्स लोग का पैर क्या होता है ना, थोड़ा सा लंबा होता है, लड़कियों के मुकाबले थोड़ा सा पैर बड़ा और लंबा होता है। तो आप चाहे तो ऐसे सॉक्स पहन सकते हैं और अच्छे भी लग रहे थे, काफ़ी सॉफ्ट मुझे फैब्रिक लगा। तो दोस्तों मेरे चैनल पे काफ़ी सारे आपको सॉक्स की वीडियो मिल जाएगी। मैं मीशो से ज़्यादातर प्रोडक्ट्स लेती हूँ, जैसे कि मेरा जो चैनल है नोज़ ज्वेलरी की आती है या फिर फीट वीडियो आती है, तो फीट से जुड़ा हुआ जैसे एंकलेट्स है, टोज़ रिंग है, सॉक्स हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं मीशो से ऑर्डर करती हूँ। यहाँ तक कि अगर नोज़ ज्वेलरी की बात करूँ तो मीशो पे काफ़ी सस्ते सस्ते प्राइस में नोज़ ज्वेलरी मिल जाती है, तो मैं ये सारी चीज़ें यहाँ से ऑर्डर करती हूँ। रही बात कॉस्मेटिक चीज़ों की, आ, मैं कहाँ से ऑर्डर करती हूँ तो अमेज़ोन है, पर्पल है, फ्लिपकार्ट है, यहाँ से मैं ऑर्डर करती हूँ। बाकी मीशो पे ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे प्राइस में मिल जाती है अमेज़ोन के मुकाबले। अमेज़ोन पे मैं सॉक्स देख रही थी, काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था कि मैम गर्मियाँ आ गई हैं, आप थोड़ा सॉक्स की वीडियो लाइए।
कुछ नई सॉक्स की, समर वाले सॉक्स की लाइए या फिर ट्रांसपेरेंट सॉक्स की लाइए। तो ट्रांसपेरेंट सॉक्स की वीडियो तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन सोची चलो अब कुछ नया ट्राई करती हूँ। तो हर बार मैं कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए नया करती हूँ। इत्तफाक से देखिए ये जो सॉक्स है वो नया आ गया और ऐसी सॉक्स मैंने कभी देखी भी नहीं थी और ना ही मैंने कभी आज तक पहनी थी और ना मैंने अपने अगल बगल इर्द गिर्द मैंने किसी को ऐसा सॉक्स पहने देखा था। तो मेरे लिए तो देखिए ये नया ही है, मैं कभी नहीं पहनी हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत नया है। अभी मैं पहन करके चेक करके रख दे रही हूँ। सबसे अच्छा कलर्स जो है मुझे ब्लैक कलर बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा था इसका, बहुत ही ज़्यादा। मुझे लगता है ना कि ब्लैक कलर सॉक्स लड़कियों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, लड़कियों को या फिर लड़कों को भी ब्लैक बहुत पसंद आता है। वैसे मेरा भी फेवरेट ब्लैक बनते जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर लोग क्या कहते हैं ना, मैम ब्लैक कलर की सॉक्स, ब्लैक कलर का नेल पॉलिश, तो लगता है चलो ब्लैक पहनते पहनते क्या है ना मन को अच्छा लगने लगा। पहले क्या था ना कि जो ब्लैक कलर होता है, एक तो हम लोग खुद सावली होते हैं, स्किन जो हमारी होती है ना डस्की होती है, उसमें हम लोग ब्लैक कपड़े पहन लिए तो और लोग बोलते थे ना कि एक तो खुद ही स्किन डार्क है, तुम और डार्क कलर काला कलर पहन ली हो और काली दिख रही हो। तो ऐसे में जो हमारा समाज है ना वो बोलता है कि ब्लैक से दूर रहो, डार्क कलर से दूर रहो। तो हम लोग लाइट की तरफ चले जाए, लाइट में हम लोग और ज़्यादा डीपली डार्क लगते हैं, ब्राउन लगते हैं। तो लोग ऐसा बोलते थे, मतलब जब मेरी शादी नहीं हुई थी बहुत से लोग बोलते थे ब्लैक मत पहनो ये, लेकिन अब मैं ब्लैक कलर की क्या नहीं पहनती हूँ। मेरे पास साड़ी है, सूट है, मैंने पहन लिया, सॉक्स है, सब अच्छा लगता है। ये सारे कलर्स जो है ना, जो डार्क कलर होते हैं वो डार्क टोन की लड़कियाँ या फिर जो महिलाएं हैं सब पे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा सांवली हैं या फिर आपका स्किन बहुत डार्क है, आप ब्लैक कलर की हो तो आपके ऊपर सॉक्स अच्छे नहीं लगेंगे। सब अच्छे लगते हैं, सब के सब कलर्स अच्छे लगते हैं, बस हम लोग पे ना लाइट कलर जो है ना वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। जैसे कि मैं यहाँ पे जो साड़ी पहनी हूँ वो लाइट कलर ही है, ये थोड़ा ना पीच कलर है, जो गाजर का कलर होता है ना वैसा ही कलर का मैं साड़ी पहनी हूँ। अब ये सॉक्स पहनी हूँ, क्या मेरे पैरों में अच्छी नहीं लग रही है? मुझे तो देखिए बहुत ही अच्छी लग रही है। और ये कलर्स ऐसे हैं ना कि सबको पसंद आएंगे, गोरी हो, सांवली हो, ठीक है, या फिर डस्की स्किन की हो, सबको अच्छे लगेंगे। और आजकल स्कूल में भी क्या हो गया है ना कि ब्लैक कलर मस्ट हो गया है सॉक्स के लिए। स्कूल में भी आजकल बच्चों को ना ज़्यादातर स्कूलों में या तो वाइट सॉक्स चलता है या तो ब्लैक। मेरा बेटा जिस स्कूल में पढ़ता है उस स्कूल में ग्रे कलर का सॉक्स अलाउ है, तो मैं अपने बेटे को ग्रे कलर देती हूँ। तो वैसे ही ये ग्रे कलर आप देख रहे हो, तो मैं देखी थी सॉक्स की पिक्चर में कि ये ग्रे कलर है, तो चलो उसके काम आ जाएगा, एंकल लेंथ तक है। लेकिन ये तो आ गया हाफ, तो ये वाला सॉक्स तो अपने बेटे को अब नहीं दूंगी क्योंकि उसका पैर में लगेगा ही नहीं कि उसने सॉक्स पहना है। मेरी बेटी जिस स्कूल में जाती है उस स्कूल का जो सॉक्स पहनना है वो है ब्लू कलर। तो जब मैं सॉक्स ख़रीदने गई थी, यानी जो फुटवेयर हॉल की वीडियो मैंने दिखाई थी ना कि फुटवेयर शॉपिंग करने गई हूँ, तो वहाँ पे मैंने सॉक्स भी बोला कि मुझे ना ब्लू कलर का सॉक्स चाहिए स्कूल के लिए। तो वो बोले, वो, वो दुकानदार बोले कि सॉक्स तो ब्लैक कलर का या फिर वाइट कलर का चलता है ज़्यादातर स्कूल में, ब्लू कलर तो नहीं चलता है। मैंने कहा मेरे बेटे का स्कूल में तो ग्रे है और इसको स्कूल में मांग है कि ब्लू कलर चाहिए। तो उन्होंने कहा कि ब्लू कलर का सॉक्स तो है नहीं, तो उन्होंने मना कर दिया। फिर मैंने पूछा कि मुझे अपने लिए चाहिए अंगूठे वाला सॉक्स है क्या गर्मियों के लिए। तो मैं उस दिन ट्रांसपेरेंट सॉक्स पहन कर गई थी जो नायलॉन का होता है। तो उन्होंने कहा इस तरह से तो मैम है नहीं, आपको कॉटन में मिल जाएगा। तो मैंने बोला हाँ कॉटन में ही दीजिए। तो जब उन्होंने वो सॉक्स का डब्बा ला करके मुझे रखा, वो देखिए जो मैंने आपको बात बता रखी है ना वो वीडियो में मैं आपको दिखा चुकी हूँ। तो सॉक्स का डब्बा जब वो रखते हैं तो मैं बोलती हूँ कि इसमें तो ब्लू कलर, पर्पल कलर, <laughs> बैगनी, मतलब कलर्स तो थे ही। तो मैंने बोला कि ये सारे सॉक्स भी तो स्कूल में चली जाएंगे। तो मैंने उसमें से दो ब्लू कलर अपनी बेटी को स्कूल के लिए ले लिया। मैं उनके पास जो सॉक्स ख़रीदी उसका एक प्राइस शायद सत्तर या अस्सी रुपये का था, लेकिन उन्होंने साठ रुपये लगा करके खुद से ही दे दिया, क्योंकि मैं उनके दुकान से चार सॉक्स ली, दो अपनी बेटी के लिए और दो अपने लिए। क्योंकि जो नायलॉन वाले सॉक्स जो मैं पहनती हूँ ना वो एक से दो हफ्ते में ना पूरी तरह से फट जाते हैं, तो वो बेकार हो जाता है, इसलिए मैं उनकी दुकान से सॉक्स खरीदी। अब मेरा बेटा रोने लगा तो उसके लिए ये वाला सॉक्स मैं ऑनलाइन करी थी, लेकिन ये तो छोटे-छोटे पड़ गए, तो ये मैं उसको नहीं दे सकती हूँ। अब तो ये मेरे ही काम के आएंगे। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye.